नमस्ते दोस्तों, Gyan Share चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम एक ऐसा सीड यानी बीज के बारे में डिस्कस करेंगे जो सेहत के लिए बहुत ही लाभकारी है। flaxseed का नाम तो आपने सुना ही होगा, जिसे हिंदी भाषा में अलसी का बीज कहते हैं। यह बीज को flaxseed के अलावा अंग्रेजी में लीन सीड भी कहा जाता है। यह बीज को हजारों सालों से लोग अपने अच्छी सेहत के लिए खाते आ रहे हैं। सबसे पहले हम इस सीड में मौजूद लाभकारी चीज़ें क्या है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, उसके साथ बेनिफिट्स भी बताएंगे और नुकसान भी। आखिरी में हम यह भी बताएंगे कि इस सीड को खाना कैसे है। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिए। सबसे पहले देखते हैं एक चम्मच flaxseed यानी 10 ग्राम flaxseed में क्या-क्या न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं और कितनी मात्रा में मौजूद हैं। 10 ग्राम flaxseed में कैलोरी है 55, वाटर 7% है, प्रोटीन 1.9 ग्राम्स है, कार्ब्स हैं 3 ग्राम्स, शुगर 0.2 ग्राम्स, फाइबर है 2.8 ग्राम्स और फैट है 4.3 ग्राम्स। flaxseed में दो तरह के फाइबर हैं, एक है सोल्यूबल फाइबर और दूसरा है इनसोल्यूबल फाइबर। इसमें मौजूद सोल्यूबल फाइबर blood sugar को रेगुलेट करती है और कोलेस्ट्रॉल को भी नॉर्मल रखती है, आपके पाचन शक्ति को भी ठीक करती है और उसके अलावा आपके गट यानी आंत में जो अच्छे बैक्टीरिया हैं उन्हें भी पोषक तत्व प्रदान करती है। अगर आप flaxseed अपने डाइट में लेते हैं तो आपको कॉन्स्टिपेशन यानी कोष्ठकाठिन्य कभी नहीं होगी। उसके अलावा आपको डायबिटीज़ यानी मधुमेह होने का खतरा भी कम रहेगा। दोस्तों, flaxseed में 18% प्रोटीन मौजूद होता है। इसमें मौजूद आर्जिनिन और ग्लूटामिन एमिनो एसिड्स आपके हार्ट और इम्यून सिस्टम यानी रोग प्रतिरोधक शक्ति के लिए फ़ायदेमंद है। flaxseed में 42% फैट होता है, जिसमें ओमेगा 6 फैटी एसिड्स और omega-3 fatty acids भी मौजूद हैं। अल्फा लिनोलेनिक एसिड एक ऐसा omega-3 fatty acids है जो हमारे शरीर नहीं बना सकती, उसे डाइट से ही लेना पड़ता है। flaxseed हमें अल्फा लिनोलेनिक एसिड प्रोवाइड करती है। omega-3 fats बहुत सारे बीमारियों को ठीक करने का क्षमता रखती है, जैसे कि हार्ट डिजीज़, ब्लड प्रेशर इत्यादि। flaxseed में विटामिन बी वन, जिसे थायामिन भी कहा जाता है, मौजूद है, जो आपको मेटाबॉलिज्म को नॉर्मल रखता है और आपके नर्वस सिस्टम को भी ठीक रखता है।
अलसी में मौजूद कपर बॉडी को ग्रोथ और डेवलपमेंट में सहायता करता है। इसके अलावा flaxseed में मोलिब्डेनम, मैग्नीशियम और फास्फोरस जैसे न्यूट्रिएंट्स भी मौजूद हैं। दोस्तों, flaxseed में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, जैसे कि P coumaric acid, ferulic acid etcetera. Lignans एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट है जो flaxseed में पाया जाता है, जो एक फाइटोएस्ट्रोजन भी है। लिग्नेंस हार्ट डिजीज को कम करती है, फैट का लेवल को कम करती है और ब्लड में ग्लूकोज का लेवल को भी ज़्यादा नहीं होने देती। इसके अलावा बहुत सारे cancers को ठीक करने का क्षमता भी रखती है लिग्नन। ये तो रहा दोस्तों flaxseed के बेनिफिट्स के बारे में। अब कुछ एक्सेप्शनल demerits के बारे में भी डिस्कस करते हैं। Flaxseed में एक कंपाउंड है जिसे साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड कहते हैं। ये सब्सटेंस आपके बॉडी में जो सल्फर है उस सल्फर के साथ बाइंड होके थायोसाइनेट फॉर्म कर सकती है और थायोसाइनेट आपके थायराइड ग्लैंड के लिए अच्छा नहीं है, ये आपका थायराइड ग्लैंड को ख़राब कर सकती है। आपको इसकी वजह से थायराइड इश्यूज हो सकते हैं। खैर, आप अगर हेल्दी हैं तो flaxseed ज़्यादा नुकसान नहीं करती। फिर भी अगर आपको थायराइड का प्रॉब्लम है तो flaxseed कम इस्तेमाल करें या अवॉइड करने की कोशिश करें। ये रहा दोस्तों flaxseed के बेनिफिट्स और demerits के बारे में। वैसे इसके demerits बहुत कम हैं और बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए आपको flaxseed का इस्तेमाल करना चाहिए। आप अगर flaxseed अमेज़ॉन से ऑर्डर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो में एक लाइक ज़रूर देना और हेल्थ रिलेटेड ज्ञान के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you.